ट्रांसपोज और मैट्रिक्स यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं आपका, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम मैट्रिक्स की बात कर रहे थे, ट्रांसपोज मैट्रिक्स। ट्रांसपोज मैट्रिक्स इसमें क्या होगा, रो कॉलम में चेंज हो जाएंगे, कॉलम रो में चेंज हो जाएगा, ठीक है। जैसे आपको ये दिख रहा है, ये आपकी रो है, तो यहाँ पे देखो कॉलम में चेंज हो गई, समझ रहे हो। तो ट्रांसपोज मैट्रिक्स में क्या होता है, रो कॉलम में चेंज हो जाते हैं, कॉलम रो में चेंज हो जाते हैं। जैसे मान लो A B C D E F, ये कोई एक मैट्रिक्स है, मान लो ए से रिप्रेजेंट कर रहा है, तो इसको टी से या ए डैश से रिप्रेजेंट करते हैं ट्रांसपोज मैट्रिक्स को, तो ये हो जाएगा A B C D E F. Clear हो गया, A B C D E F, तो ये हो गया ट्रांसपोज मैट्रिक्स। चलिए अब तो ये डबल डैश हो गया आपका, ठीक है, टी डैश करोगे ये हो गया, इस तरह से आई का डैश आई, तो ये ट्रांसपोज मैट्रिक्स हो जाती है, ठीक है। डिटर्मिनेंट्स ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है, किसी भी कोई मैट्रिक्स है उसको डिटर्मिनेंट में चेंज करना है तो मॉड ए लगा लो, ठीक है, तो ये हो जाएगी A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. तो ये क्या हो गई, ये हो गई आपकी ट्रांसपोज ऑफ मैट्रिक्स, ठीक है। रो कॉलम में चेंज हो जाती है, कॉलम रो में चेंज हो जाती हैं, और डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स में, ठीक है, तो डिटर्मिनेंट का साइन लग जाता है, ठीक है, तो वो डिटर्मिनेंट ऑफ मैट्रिक्स हो जाती है, ठीक है। इसकी प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी सेम वैसी ही रहती है जो पहले थी, ठीक है। तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स में एग्जिस्ट करता है, यानी डिटर्मिनेंट्स ऑफ ए और बी हो तो मॉड ए मॉड बी भी लिख सकते हैं। ट्रांसपोज मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट होता है के के बार आ जाता है कांस्टेंट, क्लियर। तो ट्रांसपोज मैट्रिक्स होगा तो रो कॉलम ही तो चेंज हुए, पर उसकी वैल्यू तो सेम रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये इक्वल बता रहा है इसको, ठीक है। चलिए तो A B square matrix same order then A B, तो बी ए इंटू ए, ठीक है। चलिए उनका डिटर्मिनेंट सेम रहेगा। चलो अब यहाँ पे आपको बोल रहा है, चलिए A and B square matrix of, of same order, A और बी स्क्वायर मैट्रिक्स हैं और उनका ऑर्डर सेम है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी है, सीधा सीधा प्रॉपर्टी है, ठीक है। अगर आप ट्रांसपोज निकालते हो ए डैश बी तो प्रॉपर्टी को बी डैश और ए डैश, ठीक है। तो ये आपका प्रॉपर्टी बेस हो गया, क्लियर हुआ।
चलो अब यहाँ पे आ जाओ फिफ्टीन। चलिए ए बी ऑर्डर थ्री और टू है, ऑर्डर है मैट्रिक्स है, C two into three order matrix, then which following matrix not defined. इसमें कौन डिफाइंड नहीं होगी। ए डैश निकालो two into A, A dash B, हाँ तो ये डिफाइंड कैसे हो, हो जाएगी? इधर देखो जुड़ेंगे ही नहीं, क्यों नहीं जुड़ेंगे? क्योंकि इधर देखो एक का ऑर्डर क्या है, ए, ए डैश का टू इंटू थ्री, दूसरी का ऑर्डर क्या है थ्री इंटू टू, तो जब ऑर्डर सेम नहीं है तो ऐड ही नहीं होगा, समझ रहे हो? जब ऑर्डर सेम नहीं है तो ऐड ही नहीं होगा। चलिए चलो अब यहाँ पे आ जाते हैं, चलो special type of matrix, special type of matrix की बात करते हैं, सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स, ठीक है। सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या होती है? अगर A dash equal to A आ जाए, समझ रहे हो, A dash equal to A आ जाए तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स रहेगी। A dash equal to A symmetric matrix रहेगी। चलिए स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में A dash equal to minus A आ जाए, symmetric matrix A dash equal to A, skew symmetric matrix A dash equal to minus A. Clear हो गया। चलिए तो अब इधर आ जाइए। चलिए अब यहाँ पे properties of symmetric matrix and skew symmetric matrix, कुछ की प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो A is a square matrix, then A plus A dash, A into A dash, A dash into A symmetric matrix होंगी। अगर माइनस करोगे तो ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स हुई, स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स हो जाएगी, ठीक है। यहीं यहाँ पे ये प्रॉपर्टी डिस्कस की जा रही है, ठीक है। तो इन प्रॉपर्टी के बाद देख लेना, ठीक है। ये लास्ट वाली देखना, every square matrix A can equal express, हम इनको जोड़ोगे तो ठीक है, ये, सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स होगी, ठीक है। सिंगुलर और non singular, matrix, sing non singular क्या होगी, वो इक्वल टू जीरो नहीं। सिंगुलर मैट्रिक्स क्या होगी, उसका डिटरमिनेंट जीरो होगा, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट जीरो नहीं होगा, समझ रहे हो। सिंगुलर मैट्रिक्स का मतलब अगर कोई सिंगुलर मैट्रिक्स है तो सिंगुलर मैट्रिक्स है तो उसका डिटरमिनेंट क्या होगा, जीरो होता है। नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट जीरो नहीं होता है, ठीक है। सिंगुलर मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट जीरो होगा, नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स का डिटरमिनेंट जीरो नहीं होगा। क्लियर हो गया। चलिए चलो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स ए और ए डैश आप निकालोगे, अगर आई आ जाए, यूनिट मैट्रिक्स आ जाए तो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स हो जाएगी, ठीक है। एक मैट्रिक्स जिसका ए और A dash equal to I आ जाए तो ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स हो जाएगी। क्लियर हुआ? चलिए, independent matrix A square equal to A, तो ये आपकी कुछ प्रॉपर्टी हैं, इनको आप देख लेना, ठीक है, प्रॉपर्टी बेस है। चलो अब इधर आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर वो EXAMPLE नंबर सिक्सटीन पे आ जाते हैं। EXAMPLE नंबर सिक्सटीन में ये दिया है और ये पूछा है कुछ टाइप की मैट्रिक्स है, ठीक है। तो अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स तो होगी नहीं, ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में क्या है, या तो ऊपर वाले या नीचे वाले एलिमेंट जीरो हों, ठीक है। तो इसमें ऊपर वाले और नीचे वाले एलिमेंट तो जीरो नहीं दिख रहे हैं, सिक्सटीन EXAMPLE की हम बात कर रहे हैं, आप समझ रहे हो। तो आपको यहाँ पे zero minus five seven five zero eleven seven eleven zero dash कर दो तो ये हो जाएगा zero five minus seven minus five zero eleven और seven eleven zero, minus common ले लो, A dash equal to minus zero seven five zero eleven seven eleven zero, A dash equal to minus, clear हो गया, A dash equal to minus A. तो ये यहाँ पे हमको निकालना था। अब ये किसकी कंडीशन होती है, ये स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स की कंडीशन होती है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, आपका आंसर बी आ जाएगा। क्लियर हुआ? चलिए अब हम नेक्स्ट पे आ जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे हम आ जाते हैं EXAMPLE सेवनटीन में। तो matrix two minus one one lambda three minus two minus four four और माइनस थ्री, ये नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स है, ठीक है। नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स का मतलब होता है कभी भी ये जीरो के इक्वल नहीं होगा, समझ रहे हो। नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स का मतलब है नॉट इक्वल टू जीरो, ठीक है। नॉन सिंगुलर मैट्रिक्स का मतलब क्या है, नॉट इक्वल टू जीरो। अब इसको सॉल्व करो तो टू ऐसा ही रखो, इधर कर लो तो क्या हो गया, माइनस नाइन और प्लस एट, माइनस लैम्डा, तो ये क्या हो गया थ्री माइनस फोर प्लस, तो माइनस हो जाएगा फोर, ये क्या हो गया two minus three not equal to zero, तो ये minus two plus lambda plus four not equal to zero, तो लैम्डा की वैल्यू क्या नहीं होगी, माइनस टू नहीं होगी। तो कौन सा आंसर है, आंसर है आपका ए। क्लियर हुआ। चलिए एटीन पे आ जाते हैं। एटीन दिया है, ठीक है, एक मैट्रिक्स दी है। अब इस मैट्रिक्स में इसके ट्रांसपोज का ऑर्थोगोनल ट्रांसपोज हो जाएगा, इस मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करो तो ये हो जाएगा आपका ए वन बाई थ्री, तो ऐसा ही होगा। इधर क्या हो गया one two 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 one minus two minus two one, इन दोनों का प्रोडक्ट किया, ठीक है, प्रोडक्ट करेंगे तो ठीक है, प्रोडक्ट किया तो आपका ऑर्थोगोनल आ जाएगा, ए ऑप्शन हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे आ जा। अब ये क्या बोल रहा है, ये सिमेट्रिक मैट्रिक्स बोल रहा है, यानी सिमेट्रिक मैट्रिक्स क्या है, A dash equal to A, यही होती है A dash equal to A, A dash equal to A. इसको सॉल्व करेंगे या कंपेयर करेंगे, ठीक है, सॉल्व करेंगे इन, इन दोनों को तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास एक्स इक्वल टू फाइव आ जाएगा। यही आपका आंसर है, ठीक है। चलिए अब हम EXAMPLE ट्वेंटी की बात करते हैं। If A and B are two square matrix, order ये है, ए बी ये क्या होगा, ठीक है, ऑर्डर क्या स्क्वायर मैट्रिक्स है तो दोनों सेम है, सही है। चलिए तो इनको हम निकालेंगे तो ये आपका डी आंसर आ जाए। ये तो सीधा सीधा फॉर्मूला ही है, समझ रहे हो, जैसे A square minus B square A B minus B A, ये होता है। क्लियर हुआ। चलिए चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे आ जाते हैं, ठीक है। ट्वेंटी वन आपको बोल रहा है विच स्टेटमेंट नॉट करेक्ट, ठीक है। तो हमको सभी इसको चेक करना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर हम डिटर्मिनेंट निकालते हैं तो इसमें डी जो है, डी का ऑप्शन क्या है, डी का ऑप्शन नहीं दिख रहा है इसमें, ठीक है, तो डी आपका होगा। चलिए अब हम ट्वेंटी टू पे आ जाते हैं। तो एक मैट्रिक्स आपको दिया गया है, एक इक्वेशन दिया गया है मैट्रिक्स में, ठीक है, A square two A I, I identity matrix है, और यहाँ पे क्या है, एन की वैल्यू होगी जो टू के बराबर या उससे ज़्यादा होगी, तो ए एन कितना होगा। तो इसमें क्या किया, सबसे पहले ए का मल्टीप्लाई करो, ठीक है, तो यानी ए क्यू मिलेगा, तो ए क्यू की वैल्यू आ गई, फिर ए फोर निकालोगे, डॉट डॉट करोगे तो ए एन निकालोगे, ठीक है। तो एक सीक्वेंस बन रहा है इसमें, समझ रहे हो क्या बन रहा है इसमें, एक सीक्वेंस बन रहा है। सीक्वेंस के अकॉर्डिंग हमारा आंसर ए हो जाएगा। क्लियर। चलिए अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री में एक मैट्रिक्स दिया है, only correct statement about a matrix, ठीक है। तो हमने इसका क्या है, सबसे सब एक स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे हम इसको। तो सबसे पहले हमने क्या है, इसको ये चेक किया, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर किया तो ये आ गया, इसका मल्टीप्लाई किया तो आपका ये आ गया, ये मिल गया यूनिट मैट्रिक्स, ठीक है। तो A square equal to I आ गया, ठीक है, A square equal to I आया, यानी हमारा पहला ही आंसर करेक्ट है। क्लियर हुआ ये?